हेलो एवरीवन, आज हम कर रहे हैं CLASS FIVE की E V S का chapter number eight animals everywhere. कल हमने इसका एक पार्ट अपलोड किया था जिसमें हमने ब्रीथिंग और फीडिंग हैबिट्स को कवर किया था। आज हम करेंगे मूवमेंट्स और माइग्रेशन को कवर और ये चैप्टर कंप्लीट कर देंगे आज। Now first है movement in animals. Animals need to move in order to search for food, protect themselves and their babies from being hunted and build resting and breeding places. Movement in animals, जब हम पढ़ते हैं कि मूवमेंट किस तरीके का होना चाहिए, तो मूवमेंट कब होता है, एनिमल्स कब मूव करते हैं, जब कहीं खाना ख़त्म हो जाता है, सर्च करने के लिए वो अपने फूड की तलाश में, खाने की तलाश में वो क्या करते हैं, मूवमेंट करते हैं, ताकि वो अपने बच्चों को और अपने बेबीज़ को, अपने जो पार्टनर हैं उसको बचा सकें किसी का शिकार होने से, और प्रॉपर उनके लिए जो ब्रीडिंग प्लेस है, रेस्टिंग प्लेस है, वो बचा बना सकें। अब देखो, ये जो प्रोसेस मैंने आपको बताया कि ब्रीडिंग प्लेस बनेगी, रेस्टिंग प्लेस, ये कब होगी, जब आप मूवमेंट कर रहे हो। मूवमेंट में ये नहीं होता कि एक ही बार में आपको सारा सफ़र तय करना है। एनिमल्स के पास कोई व्हीकल तो होता नहीं है कि वो एक ही बार में पूरा सफ़र तय कर लेंगे, ठीक है। तो वो क्या करते हैं, वो जब मूवमेंट करते हैं, चलते हैं अपनी फैमिली के साथ जब लेकर चलते हैं, या वैसे ज़्यादातर ये लोग फैमिली के जगह ट्रूप्स में चलते हैं, ग्रुप में चलते हैं ये लोग। तो जब सारे एनिमल्स एक झुंड में जब चलेंगे तो क्या करेंगे, ये प्रोटेक्ट करके चलते हैं। जितने भी बड़े जानवर होते हैं, मतलब उस झुंड के जो बड़े जानवर होते हैं, मेल जो होते हैं, वो चारों तरफ से कवर करके चलते हैं, और उस सर्किल में जो चारों तरफ से जो सर्किल बना रखा है, जो बड़े जानवरों ने बाहर की तरफ सर्किल बना रखा है, अंदर जो सर्किल में बेबीज़ को और लेडीज़ को लेकर चलते हैं, और बीच बीच में क्या करते हैं, रेस्टिंग प्लेस भी रखते हैं। जैसे कि कुछ टाइम के लिए एक दिन या दो दिन उन्होंने माइग्रेट किया, वो चले रेगुलर, ठीक है, माइग्रेट करने के लिए चलना स्टार्ट किया उन्होंने, तो वो फिर उसके बाद जब रेस्ट करेंगे तो एक या दो दिन का जब रेस्ट करेंगे तो वो एक ऐसी प्लेस ढूंढते हैं जहाँ पर वो सुरक्षित रहें, उनके बच्चे सुरक्षित रहें और उनको किसी भी तरीके का हार्म ना हो। और सबसे बड़ी बात, ब्रीडिंग प्लेस जो होती है, बर्थ देने की जगह जहाँ होती है, क्योंकि ये टाइम ऐसा होता है, कुछ टाइम ऐसे भी होते हैं जब वो माइग्रेट कर रहे होते हैं कि वो ब्रीड भी कर रहे होते हैं, तो उस टाइम पे जब उन्हें बच्चा देना होता है, एक फैमिली को इंक्रीज़ करना होता है, तो वो उस प्लेस को चूज़ करते हैं जो उनके लिए सेफ़ हो हर तरह से और कोई भी उनको शिकार ना बना सके अपना, ठीक है। तो इस बात का वो लोग बहुत अच्छे से ध्यान रखते हैं। Animals have different types of body parts or limbs for movement and different ways of moving from one place to another. अब हर एक एनिमल का जो डिफरेंट बॉडी पार्ट है मूवमेंट के लिए, और अलग अलग तरीके के मूवमेंट्स हैं हर एक के, ठीक है। अब आप यहाँ पर land animals, water animals, birds, सबका अलग अलग तरीके देखोगे किस तरीके से कौन माइग्रेट कर सकता है, मूवमेंट कर सकता है।
Land animals, most mammals have four limbs. ज़्यादातर मैमल्स जो होते हैं उनके चार पैर होते हैं। The two at the front are called fore limbs and the two at the back are called hind limbs. दो आगे की तरफ होते हैं जिनको हम फोर लिम्स कहते हैं और दो पीछे की तरफ होते हैं जिनको हम क्या कहते हैं, हिंड लिम्स कहते हैं। Some animals use all the four limbs to move while others use only the hind pair. कुछ एनिमल्स क्या करते हैं कि सिर्फ और सिर्फ पीछे के पैरों को यूज़ करते हैं चलने के लिए, लेकिन कुछ एनिमल्स चारों पैरों का इस्तेमाल करते हैं चलने के लिए। Can you name the most famous animals which walk on two legs? अब आप कुछ ऐसे एनिमल्स के नाम बता सकते हो, फेमस एनिमल के नाम जो दो लेग्स पर चलते हों, जो दो पैरों पर चलते हों। ठीक है, ये आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया है और ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि वो कौन सा एनिमल है जो दो पैरों पर चलता है। Water animals, fish have fins for swimming. Fish के पास फिन्स होते हैं स्विम करने के लिए। The two paired fins are used to move forward. The unpaired fins maintains balance and the tail fins helps to change the direction of movement. आपने फिश तो हम बचपन से बनाते आ रहे हैं। आप जब बनाते हो तो जो दो पेयर फिन होते हैं जिसमें दो पेयर एक साथ होते हैं तो वो आगे की तरफ हमें मूव करने में हेल्प करते हैं। और अनपेयर्ड फिन्स फिन्स जो होते हैं, अनपेयर्ड मतलब जो पेयर अप नहीं हुए हुए हैं, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, वो बैलेंस बना के रखते हैं कि हम उसमें अल्टी पल्टी ना खा जाएं, ठीक है, रोली पोली ना हो जाए हम पानी के अंदर। फ़िश जो है वो तैरती है, बहुत तरीके से तैरती है, सीधे चलती है, ऐसा थोड़ी ना कि रोल होती रहती है, नहीं ना। वो ऐसा क्यों नहीं करती? क्योंकि जो उसके फिन्स हैं वो उसको हेल्प करते हैं कि वो प्रॉपर बैलेंस बनाकर चले। तो ये कौन से फिन्स उसको हेल्प करते हैं? अनपेयर्ड फिन्स हेल्प करते हैं। और पेयर्ड फिन्स क्या करते हैं? वो आगे चलने में उसकी मदद करते हैं। और जो डायरेक्शन उसको बताता है कि इस डायरेक्शन में जाना है, इस डायरेक्शन में जाना है, या फिर वो चेंज करती है अपनी डायरेक्शन, रैंडमली एकदम चेंज कर लेती है डायरेक्शन को, तो वो किसकी मदद से करती है? जो उसकी टेल फिन होती है उसकी मदद से वो क्या करती है, अपनी डायरेक्शन को चेंज करती है। Turtles have four paddle like limbs to push water back and to swim. Turtle के पास चार पैर होते हैं जिसकी वजह से वो क्या करती है, पैडल लाइक लिम्स होते हैं, मतलब वो तैरने वाले, पैडल लाइक मतलब जैसे तैरने वाले होते हैं, जब हल्के जल्दी जल्दी वो पैर, अगर आपने नेशनल ज्योग्राफिक में देखा होगा तो आप बहुत अच्छे से समझ सकते हो मैं क्या कहना चाह रही हूँ। वो बहुत जल्दी जल्दी मूवमेंट करता है पीछे की तरफ पैरों का, मतलब पुश करता है पानी को पीछे की तरफ ताकि वो आगे की तरफ जा सके और आगे स्विम कर सके। Penguins use their two forelimbs as flippers to push water and to swim. अब पेंगुइन्स क्या करती हैं, पेंगुइन्स के भी चार होते हैं लेकिन वो दो पैरों से चलती हैं, आपने देखा होगा। और वो कौन से पैरों से चलती हैं, हिंड लिम्स से चलती हैं, ठीक है। तो वो फोर लिम्स का किस तरीके से इस्तेमाल करती हैं, फोर लिम्स को वो पानी को पुश करने में इस्तेमाल करती हैं, पानी को पीछे की तरफ पुश करती हैं ताकि वो आगे की तरफ जा सकें।
फ्रॉग्स के भी वेब्ड फीट होते हैं। वेब्ड मतलब उनमें एक जाल सा होता है बना हुआ, तो उससे क्या होता है, वो उससे स्विम करने में उनके लिए आसानी रहती है। But when on land they jump with the help of their long hind legs. लेकिन जब वो लैंड पर होते हैं तो उन वो किस तरीके से क्या करते हैं, कूदते हैं। आपने फ्रॉग को जंप करते हुए देखा है, तो वो किस कौन से पीछे के पैरों से कूदते हैं, आपने देखा होगा, ज़ोर से पुश करते हैं अपने पैरों को और ज़ोर से आगे जाके कूदते हैं। तो वो जो इस्तेमाल कर रहे हैं अपने पीछे के पैरों को इस्तेमाल कर रहे हैं, और पीछे के पैरों को हम क्या कहते हैं, हिंड लेग्स कहते हैं। अब आप ये देख सकते हैं जो मूवमेंट है वाटर का, स्विम स्विमिंग में क्या है, फिन्स यूज़ करती हैं, फिशेस क्या यूज़ करती हैं, फिन्स यूज़ करती हैं। ये चार्ट आपके दिमाग में इस तरीके से सेट हो जाना चाहिए कि आप बिल्कुल भी भूलो नहीं इसको, ठीक है, क्योंकि आपको मूवमेंट हर एक एनिमल का पता होना चाहिए और आप इस चैप्टर में पढ़ भी रहे हो, ठीक है। इस चैप इस चार्ट को अपने दिमाग में इस तरीके से फिट कर लो कि कोई भी आपसे कोई भी क्वेश्चन करे आप एकदम आंसर करो, आपको सोचना बिल्कुल ना पड़े। फिश फिन से करती हैं, टर्टल कैसे करता है, पैडल लाइक लिम्स होते हैं, फ्रॉग के वेब्ड फीट होते हैं, ठीक है। अब बात आती है एयर की, हम यहाँ पर अभी पढ़ेंगे, लेकिन आप इसमें भी देख लो विंग्स और फैदर्स से करते हैं, और बटरफ्लाई कैसे करती है, विंग्स और स्केल से करती हैं। लैंड पे जो क्रॉल करके चलते हैं उन एनिमल्स जैसे रेप्टाइल्स है, ये अपने स्केल्स के थ्रू करते हैं। इनके शॉर्ट लेग्स होते हैं, ये कौन है, लिजर्ड है, ये अपने शॉर्ट लेग से करती है। ये है आपका हाइना जो कि लॉन्ग और स्ट्रॉन्ग लेग से क्या करती है, वॉक करती है, मूवमेंट करती है। अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे, प्रॉपर मूवमेंट पढ़ेंगे सबका, ठीक है। सॉरी मैं यहाँ पर आपको ये इंसेक्ट्स वाला पार्ट पढ़ाना भूल गई। Insects, these six legged creatures usually use their legs for movement. Insects like ants and cockroaches crawl on their legs. Insects के आपके आपने देखा होगा बहुत अच्छे से कि सिक्स लेग्स होते हैं, और बचपन से हम बहुत सारी इनकी जो फीचर्स हैं वो पढ़ते आ रहे हैं कि सिक्स लेग्स होते हैं इनके मूवमेंट के लिए। तो आंट्स हैं, कॉकरोचेज़ हैं, वो कैसे करती हैं, अपने पैरों से क्या करती हैं, क्रॉल करके आगे जाती हैं। Grasshopper uses its long hind leg for hopping. Grasshopper को आपने देखा है, नाकोडिडा जिसे कहते हैं, ग्रीन कलर का होता है, और वो यहाँ पर बहुत आसानी से घरों में भी कई बार, गांव में ज़्यादा होता है कि घरों में आ जाता है, यहाँ पर दिल्ली वगैरह में तो बिल्कुल भी नहीं आता है। लेकिन आपने ज़रूर देखा होगा अगर आप किसी विलेज से बिलोंग करते हो तो वो क्या करता है, अपने जो पीछे के पैर होते हैं उससे वो एक जगह से दूसरी जगह जाता है। Water insects like water boatman use their legs as oars for swimming. जो वाटर इंसेक्ट होते हैं, जो पानी में चलने वाले कीड़े होते हैं, तो वो पानी पैरों का इस्तेमाल इस तरीके से करते हैं कि जैसे कि बोट होती है, बोटमैन यूज़ करता है ना, वो पैड वो चलाता है उसको नाव को आगे बढ़ाने के लिए। इसी तरीके से जो पानी के इंसेक्ट्स होते हैं वो मूवमेंट करते हैं स्विमिंग में। Some insects have one or two pairs of wings and can fly. कुछ इंसेक्ट्स में क्या होता है, एक या दो पेयर होते हैं विंग्स के और वो उड़ सकते हैं। The wings of insects are different from those of birds. लेकिन जो इंसेक्ट्स के विंग्स होते हैं वो बर्ड्स से बिल्कुल अलग होते हैं। इनमें कोई भी फैदर नहीं होता है, बोन्स नहीं होती हैं या फिर स्ट्रॉन्ग मसल्स नहीं होती हैं। तो विंग्स किसके बने होते हैं? छोटे छोटे कलर्ड स्केल्स से बने हुए होते हैं जो कि उनके मूवमेंट में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। They move with the help of their chest muscles. अब जो छोटे इंसेक्ट्स होते हैं उनमें ना ही कोई फैदर है, ना ही कोई बोन है, ना ही कोई स्ट्रॉन्ग मसल है, तो वो किस तरीके से मूव करेंगे? वो चेस्ट मसल के, जो उनके सीने की मसल है, उससे क्या करेंगे, वो मूव करेंगे। Insects such as lice and bed bugs do not have wings. अब कुछ ऐसे इंसेक्ट्स हैं जैसे लाइस और बेड बग्स जिनके विंग्स नहीं होते, तो ये उड़ भी नहीं सकते, ये तो फिर ये क्या करते हैं, ये रेंग कर चलते हैं, ठीक है। Birds, the fore limbs of a birds are in the form of wings which help it to fly. जो फोर लिम्स आगे के पैर होते हैं, फोर लिम्स याद रखिए, आगे के पैर जो होते हैं वो क्या करते हैं, उनको उड़ने में मदद करते हैं। उनके पास फैदर्स भी होते हैं और the wings जो होते हैं उनके वो ब्रेस्ट बोन से क्या होते हैं, अटैच हुए हुए होते हैं, जो कि स्ट्रॉन्ग मसल्स होती हैं। ब्रेस्ट बोन में क्या होती है, उनकी स्ट्रॉन्ग मसल्स होती हैं, उससे क्या होता है, वो विंग्स जो है उनके अटैच हुए हुए होते हैं, जिसकी वजह से वो जो मसल्स हैं उनको क्या करती हैं, अपने पंख फैलाने में और उड़ने में उनको मदद करती हैं। When a birds land after a flight it uses its hind limbs. जब वो उड़ रही है तब तो अपने फोर लिम्स का इस्तेमाल कर रही है। कोई भी बर्ड जब उड़ती है तो अपने आगे के पैरों का इस्तेमाल करती है, लेकिन जब वो लैंड करेगी, उड़ने के बाद नीचे आएगी, तो किन पैरों का इस्तेमाल करेगी, अपने पीछे के पैरों का इस्तेमाल करेगी, ठीक है। It also uses them to walk, run, hop and perch. वो कई इसको अपने पैरों को, जो पीछे के पैर हैं उनको चलने में, भागने में, कूदने में और फूड को सर्च करने में भी कई बार मदद वो करती है। जैसे एक तरह एक जगह से दूसरी जगह फूड खा रही है तो एक जगह से दूसरी जगह उठाकर बैठ गई, तो उसमें भी क्या करेगी, वो अपने पीछे के पैरों का ही इस्तेमाल करेगी। The hind limbs are also used to scratch the ground, catch prey and attack enemies. वो जो हिंड लिम्स है, पीछे के पैर हैं, वो ग्राउंड को स्क्रैच करने में, अपने प्रे को पकड़ने में, प्रे मतलब शिकारी, जो उसका खाना है उसको पकड़ने में, और अपने जो दुश्मन हैं, एनिमीज़ हैं, उनको अटैक करने में वो अपने पैर, पिछले पैरों का इस्तेमाल करती है। Though all birds have wings, some are unable to fly. सभी के पास विंग्स होते हैं, सभी के पास पंख होते हैं, लेकिन सब लोग उड़ नहीं सकते, सब पंछी उड़ नहीं सकते। क्यों? क्योंकि हर एक के हर एक बर्ड के जो विंग्स होते हैं वो इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं, ठीक है। उन कुछ बर्ड्स के जो विंग्स होते हैं वो वीक होते हैं, जैसे कि आपने देखा होगा ईमो है, ऑस्ट्रिच है, रिया है, पेंगुइन है, कीवी है। ये कौन सी बर्ड्स हैं? ये फ्लाइटलेस बर्ड्स हैं, ठीक है। तो ये क्या है? ये उड़ नहीं सकती हैं, ठीक है। और कीवी जो है वो सबसे छोटी बर्ड होती है, ठीक है, और ये भी उड़ नहीं सकती है क्योंकि इसकी जो वो विंग्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा वीक होते हैं। और आपने तो सुना ही होगा कि ऑस्ट्रिच का अंडा दुनिया का सबसे बड़ा अंडा होता है, ठीक है। और ऑस्ट्रिच अपने आप में सबसे बड़ी बर्ड है, ठीक है। कुछ ये चीज़ें हैं जो आपको याद रखनी बहुत ज़रूरी हैं। Now reptiles, lizards, crocodiles, turtles and tortoises are reptiles. ये सभी जो जानवर मैंने अभी नाम लिए हैं ये सभी क्या करते हैं? रेंग कर चलते हैं। They have a dry scaly skin and lay soft soft shelled eggs on land. ये क्या करते हैं? इनकी ना स्केली स्किन होती है। ड्राई स्केली स्किन का मतलब निशान निशान होते हैं ऐसे ऐसे लंबे लंबे, ठीक है, स्केली स्किन होती है। और ये क्या करते हैं? ये एग्स देते हैं लैंड पर। Though they have limbs they crawl. इनके पास लिम्स होते हैं लेकिन ये तब भी क्या करते हैं? ये क्रॉल करते हैं। Snakes are reptiles, they do not have legs, they have scales और plates on the under side of their bodies. Snake भी एक रेप्टाइल है लेकिन ये क्रॉल नहीं, सॉरी लेकिन ये क्या नहीं करता, इसके पैर नहीं होते हैं। ये क्रॉल करता है लेकिन इसके पैर नहीं होते हैं। तो ये क्रॉल किस तरीके से चलता है? स्नेक को चलते हुए देखा है? उसके पैर देखे हैं कभी आपने ज़िंदगी में? नहीं देखे ना। तो वो किस तरीके से मूव करता है? वो अपने स्केल्स और प्लेट्स होती हैं उसकी बॉडी के अंदर नीचे की तरफ, जिसकी वजह से वो मूव करता है। वो जो प्लेट्स होती हैं जिनकी वजह से वो मूव कर रहा है वो उसको रिब से अटैच होती हैं। तो वो उस जो रिब से अटैच हैं उसकी जो प्लेट्स वो एक पैरों की तरह काम करते हैं, ठीक है। वो जो रिब्स हैं उसके पैरों की तरह काम कर रहे हैं उस टाइम पे। किस तरीके से, अब आप देखिए, आप अपने ऊपर एग्जाम्पल लेके चलिए, आप अपने पैरों से चलते हैं, आपके पैरों में बहुत स्ट्रॉन्ग मसल्स प्रेजेंट हैं जो आपके पूरी बॉडी का भार उठा सकती हैं, ठीक है, तभी तो आप चल पाते हैं इतने कंफर्टेबली, इतने फ्लेक्सिबली, ठीक है। वही चीज़ स्नेक के साथ है। स्नेक की जो नीचे वाली पार्ट है, बॉडी का नीचे वाला जो पार्ट है, रिब्स है नीचे, ठीक है। रिब्स क्या है? रिब्स के पास बहुत सारी स्ट्रॉन्ग मसल्स हैं और वहाँ पर बहुत सारी प्लेट्स और स्केल्स प्रेजेंट है उसकी बॉडी पर, ठीक है, जिनकी वजह से उसका जो मूवमेंट है वो उसके लिए बहुत ज़्यादा ईजी हो जाता है और वो बहुत आसानी से मूव कर सकता है और बहुत फ्लेक्सिबली वो मूव कर सकता है।
उसकी बैकबोन, रेप्टाइल्स की जो बैकबोन होती है वो बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होती है, जो आगे पीछे आराम से मूव कर सकती है, ठीक है। लेकिन आपने देखा होगा जब ह्यूमन बींग्स की बात आती है, हम अपनी बैकबोन को नॉर्मली इतनी फ्लेक्सिबल नहीं होती हमारी बैकबोन, और हम ज़्यादा बेंट नहीं कर सकते, ये बात आप जानते हो, ठीक है। तो रेप्टाइल्स में और ह्यूमन बींग्स में बहुत फ़र्क होता है, तो ये डिफरेंस आपको समझ के चलना है। नेक्स्ट आता है humans. Compare to the limbs of animals, the limbs of human beings are highly developed. अगर हम कंपेयर करें एनिमल्स के पैरों से तो जो ह्यूमन बींग्स के हैं वो बहुत ज़्यादा डेवलप्ड हैं। तो ये they use only one pair of limbs, lower limbs, to support their body while walking and standing. तो हम क्या करते हैं, हम अपने दो पैरों से चलते हैं, इनको हम क्या कहते हैं, लोअर लिम्स कहते हैं। इसीलिए अदर एनिमल्स की तरह हम बिल्कुल सीधे खड़े रहते हैं। जैसे अदर एनिमल्स हैं वो तो नहीं, वो चारों पैरों पर चलते हैं, लेकिन हम नहीं चलते हैं, हम अपने दो पैरों पर चलते हैं, ठीक है। तो वो सारे एनिमल्स तो बिल्कुल भी नहीं चल सकते, बिल्कुल सीधे नहीं हो सकते, दो पैरों पर खड़े नहीं हो सकते, लेकिन हम हो सकते हैं खड़े, ठीक है। तो हम अपने दो पैरों पर चलते हैं, भागते हैं, दौड़ते हैं, और इसीलिए हम उनको लिम्स को हमारी लैंग्वेज में ह्यूमंस में नाम दिया गया है लेग्स का, ठीक है। लेकिन अगर हम एनिमल्स की बात करें तो लेग्स को हम एनिमल्स में क्या कहते हैं, लिम्स कहते हैं। This is an advantage. For example, when in danger they can use their legs to run and escape and their arms on upper limbs for defense or attack. और जो हमारे हाथ हैं, जब हमें कोई कहीं जाना होता है, हम किसी ख़तरे की एकदम घंटी बजती है ना, तो हम एकदम भागते हैं, अपने आप को छुपाते हैं, ठीक है, और अपने हाथों का इस्तेमाल करते हैं अपने आप को बचाने के लिए। Our hands are adapted to hold objects. The arrangement of the thumb opposite the fingers enables us to hold tools and do many kinds of work. So we can say that humans are the most development among all animals. अब आप खुद देखिए कि हमारा जो हैंड्स हैं वो हम क्या करते हैं, इससे बहुत सारी चीज़ों को होल्ड करते हैं। हमारा जो थंब है वो हमें होल्ड करने में हेल्प करता है। अगर अगर हमारा थंब भी यहीं पर लगा होता तो हमें कोई भी चीज़ को होल्ड करने में हमें थोड़ी दिक्कत होती, लेकिन हमारा थंब जो है साइड में लगा हुआ है तो हम किसी भी चीज़ को बहुत प्रॉपरली होल्ड कर सकते हैं और प्रॉपरली अपना काम कर सकते हैं। अब हम पढ़ते हैं migration. Migration among animals. Some animals move great distances at certain times of the year. कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा डिस्टेंसेस को मूव करते हैं, डिस्टेंसेस तक मूव करते हैं एक कुछ सालों में। This mass movement of animals from one place to another is called migration. Migration किसे कहते हैं? माइग्रे माइग्रेशन का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह जाना। सिंपल लैंग्वेज है, एक जगह से दूसरी जगह जाना, उसको माइग्रेशन कहते हैं।
माइग्रेट क्यों करते हैं एनिमल्स? ताकि वो अपने आप को बचा सकें बहुत हार्श वेदर से। खाने की तलाश में भी जो जानवर हैं वो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। कई बार क्या होता है कि वो अपने बच्चे देने के लिए, ब्रीडिंग के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। कुछ बर्ड्स होती हैं जैसे कि स्टॉक्स, साइबेरियन क्रेन क्रेन्स और mallard ducks from other countries visit India every winter. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप मार्क करके चलिएगा कि जो साइबेरियन क्रेन साइबेरियन क्रेन्स का ज़्यादा आता है, साइबेरियन क्रेन्स, स्टॉक्स और मलार्ड डक्स ये क्या करती हैं, इंडिया आती हैं हर साल। क्या आती हैं? विंटर्स में। Migratory fishes like eels spend their life in rivers. They travel from the river to the sea to lay eggs. Migratory fishes, eel जो है एक फ़िश है जो कि माइग्रेटरी फ़िश है, ये सारी ज़िंदगी अपने एक रिवर में गुजारती है, लेकिन जब उसे लेग्स सॉरी एग्स को ले करना होता है तो वो कहाँ आती है? वो आती है सी में, ठीक है। When the eggs hatch the parent eel die and the young ones travel back to the river. जब उसके अंडे हैच हो जाते हैं, फूट जाते हैं, उसमें से उसके बच्चे निकल जाते हैं, तो जो पेरेंट ईल होती है वो मर जाती है और जो उसके बच्चे होते हैं वो फिर से कहाँ आ जाते हैं? रिवर में आ जाते हैं, जहाँ से उसके पेरेंट्स ने जर्नी स्टार्ट की होती है, ठीक है। Locust are harmful migratory insect. Locust क्या होते हैं? अभी हमने पहले अभी पढ़ा था, टिड्डे को हम क्या कहते हैं? लोकस्ट कहते हैं। Swarms of locust settle on standing crops and destroy them. अभी आपने टिड्डों की कहानी सुनी होगी, अभी कुछ टाइम पहले एक पूरा झुंड था जिन्होंने बहुत सारी क्रॉप्स को क्या किया, बहुत नुकसान पहुंचाया। तो ये वही लोकस्ट्स हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं, ये अगर ग्रुप में चलें, ये भी माइग्रेटरी इंसेक्ट्स होते हैं, ये बहुत ज़्यादा नुकसान करते हैं क्रॉप्स का, एक ही बार में सारी क्रॉप खा लेते हैं। Many kind of butterflies also migrate. बहुत तरह की बटरफ्लाइज भी होती हैं जो माइग्रेट करती हैं। Monarch butterfly fly from Canada to Mexico. तो आपको ये जो नेम है ना, मोनार्क बटरफ्लाई, कौन सी बटरफ्लाई है जो कनाडा से मैक्सिको जाती है, तो आपको पता होना चाहिए मोनार्क बटरफ्लाइज हैं। Migration is most common in birds. The Arctic tern travels a distance of nearly thirty-five thousand kilometers between the Arctic and the Antarctic twice a year. Migration क्या है, बर्ड्स में बहुत कॉमन है। एक आर्कटिक टर्न है <clears throat> जो कि ट्रेवल करती है thirty five thousand kilometre Arctic और अंटार्कटिक के बीच में दो बार, मतलब थर्टी फाइव थाउजेंड किलोमीटर उस साल में दो बार आ, क्या करती है, ट्रैवल करती है, माइग्रेट करती है साल में दो बार, around thirty five thousand kilometre, ठीक है। The European stork travels from Europe to Africa every winter. अब यूरोपियन स्टॉक क्या करती है, यूरोप से कहाँ जाती है, अफ्रीका जाती है हर साल, कब, विंटर में। When spring comes it returns to Europe. जब स्प्रिंग आता है तो वो वापस कहाँ जाती है, यूरोप में आ जाती है।
The Siberian cranes nest in western Siberia and migrate to India. हमने साइबेरियन क्रेन्स का पढ़ा अभी। साइबेरियन क्रेन्स भी क्या करती हैं, वेस्टर्न साइबेरिया में रहती हैं लेकिन माइग्रेट करती हैं इंडिया में। Their migration route stretches to about six four five zero kilometre. वो इतना लंबा सफ़र तय करती हैं। It is great mystery how migrating animals decide where to go and in which direction to fly. Some animals take the help of sea currents, the reindeer find their direction with the help of the sun's rays, birds follow the coastline. अब ये भी एक बहुत ही बड़ी अचंभित बात है कि जब जितनी भी बर्ड्स हैं, एनिमल्स हैं, ये जब मूव करते हैं, इनको कैसे पता होता है कि इनको इसी डायरेक्शन में जाना है। ठीक है, डायरेक्शन का किस तरीके से मालूम करते हैं, तो वो लोग डायरेक्शन का मालूम करते हैं कुछ तो जो सी के करंट्स होते हैं, जो वेव्स हो रही होती हैं, सी की वेव्स के थ्रू मालूम करते हैं कि कौन से डायरेक्शन में उन्हें जाना है। जो एक रेनडियर होता है वो सन की रेस के जो डायरेक्शन होती है उसके थ्रू जाता है। और बर्ड्स क्या करती हैं, कोस्ट लाइन को फॉलो करती हैं। Scientist use various old and new methods to study migration. Scientist ने बहुत सारे मेथड्स को यूज़ किया ताकि वो पता लगा सकें कि माइग्रेशन वो किस तरीके से करते हैं। Rings and tiny transmitters are fixed on animals to track their movement patterns. बहुत सारे ट्रांसमीटर्स को कई बार क्या किया गया, उनके एनिमल्स के ऊपर लगाया गया ताकि वो उनको ट्रैक कर सके कि उनका मूवमेंट पैटर्न किस तरीके का है। We should look after our feathered friends and protect them from any harm. और उनको देख सकें कि जितने भी फेदर्ड फ्रेंड्स हैं, मतलब कि यहाँ पर बर्ड्स की बात की है, कि उनको किसी तरीके का हार्म ना पहुँचे और उनको बचा सकें। क्योंकि आप खुद सोचिए, बहुत लंबे समय तक कहीं भी मूवमेंट करना, उड़ना बहुत बड़ी बात होती है। और जो साइबेरियन क्रेन्स होती हैं वो एक ही बार में अपना जो सफ़र है वो तय करती हैं। तो ये बहुत ही टिपिकल टास्क होता है उनके लिए। सी के ऊपर से जाना अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि जो सी की वेव्स होती हैं वो इतनी हाई होती हैं और वहाँ का जो एनवायरनमेंट होता है वो इतना ठंडा होता है, उसके बाद हवाएं इतनी तेज़ चल रही होती हैं, तो मूवमेंट करना बर्ड्स के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। तो जो साइबेरियन क्रेन्स हैं उनकी जो फेदर्स हैं वो इस तरीके से डेवलप हुए हुए होते हैं, उनके मसल्स जो हैं वो इतनी स्ट्रॉन्ग होती हैं कि वो उन करंट्स को भी क्या करती हैं, वो झेल जाती हैं और अपने मूवमेंट को बरकरार रखती हैं और आगे चलती हैं। ये चैप्टर यहीं पर कंप्लीट होता है। अगर ये चैप्टर पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। That's all, thank you.